Hello friends, good morning, welcome to our channel. Friends, ये वीडियो हमारी स्पेशली रहने वाली है Ayush एंड vetenary Counselling को लेकर के। क्या लेटेस्ट अपडेट है और Ayush के आप सभी जानते हैं रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, अगर आपने नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द कर लें। vetenary के भी जल्द ही आपके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। कैसे आपको कम नंबर में यहाँ पर एडमिशन मिल जाएगा और मिनिमम कितने नंबर पर आपको यहाँ पर एडमिशन मिल सकता है, इन सब बातों पर चर्चा करेंगे। और अगर आपने NEET 2020 जो एग्ज़ाम हुआ है उसी के बेसिस पर आपको एडमिशन चाहिए तो आपके लिए अब अंतिम मौका बचता है। इस मौके को आपको जो है अच्छे से यूज करना होगा। तो फ्रेंड्स, इन सभी बातों पर अच्छे से हम डिटेल में चर्चा करेंगे। उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, उसके बाद बेल बटन को जरूर दबा दें। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूं।
Unacademy. Let's crack it.
फ्रेंड्स, आप सभी जानते हैं Unacademy आप सभी के लिए नवंबर के मंथ में MHTCET Champions League शुरू कर चुका है, जिसका नेक्स्ट आपका जो एग्ज़ाम है फ्रेंड्स वो होना है 29 ऑफ नवंबर 2020 को, जो सुबह 11 बजे से 12:30 बजे के बीच होगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स के वहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आप पीसीएम सेलेक्ट करते हैं, अगर पीसीबी सेलेक्ट करते हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के आपके क्वेश्चन वहाँ पर पूछे जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आएंगे 75, नो नेगेटिव मार्किंग। और Enroll कर सकते हैं आप इसके अंदर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, आप जो मर्जी चाहें, पीसीएम चाहें तो पीसीएम और पीसीबी चाहें तो पीसीबी का एग्जाम यहाँ पर दे सकते हैं, जिसके अंदर आपको जो है प्राइजेज जीतने के मौके मिलेंगे। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए रहने वाला है। मॉक टेस्ट की आपकी यहाँ पर प्रिपरेशन भी हो जाएगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये आपके लिए मॉक टेस्ट भी रहने वाला है, ये टेस्ट भी आपके लिए रहने वाला है। और यहाँ पर आप, अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आप prizes भी जीत सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पर जा कर के आप इस चैंपियन लीग के अंदर Enroll कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं Ayush काउंसलिंग से रिलेटेड अपडेट के बारे में। आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स कि Ayush की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, रजिस्ट्रेशन उसके स्टार्ट हो चुके हैं, लेकिन अभी भी काफ़ी स्टूडेंट्स का ये डाउट है कि सर रजिस्ट्रेशन हम नहीं कर पा रहे हैं और वेबसाइट कौन सी है। तो सबसे पहले मैं आपको वेबसाइट बता देता हूँ, double A triple C dot G O V dot in पर जैसे ही आप जाएंगे तो आप सीधा जो है Ayush की वेबसाइट पर चले जाएंगे। वहाँ से आपको क्लिक करना है यूजी काउंसलिंग के ऊपर। वहाँ से फिर सीधा आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आपको अपनी कुछ बेसिक सी डिटेल फिल करके जो है रजिस्ट्रेशन कर लेना है, जिससे कि आपको आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। जैसे ही वो आईडी और पासवर्ड मिलता है, आपको जो है चॉइस फिलिंग करने का मौका मिलेगा और वो चॉइस फिल आपको अच्छे से कर देनी है, अच्छे से प्रेफरेंस डाल देनी है। उसके बाद दोस्तों रिपोर्टिंग होगी और मैंने शेड्यूल आपको पूरा बता ही रखा है कि कब आपका जो है रिजल्ट आना है, कब आपको सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी पता चलेगा, वो मैंने एक वीडियो में बता रखा है, वो वीडियो जाकर आप देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स बात कर लेते हैं vetenary Counselling से रिलेटेड। तो vetenary Counselling अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है, वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है, काफ़ी स्टूडेंट्स के डाउट हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन फ्रेंड्स आप एक वीक का और वेट कर लीजिए, जल्द ही vetenary की काउंसलिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। फिर जो है आप उसमें रजिस्ट्रेशन करके आप जो है वहाँ पर चॉइस फिलिंग वगैरह करके सीट अलॉट कर पाएंगे। अब मेन बात ये रह जाती है कि क्या आपके कम नंबर हैं तो आपको एडमिशन मिल जाएगा या नहीं मिल जाएगा। फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं एमबीबीएस की कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई गई है और अब जो स्टूडेंट्स बच जाते हैं 400 से लेकर 500 के इन बिटवीन, तो उनका एडमिशन जो है ayush में vetenary में हो जाना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स क्या रहता है, अगर 400 से 500 नंबर के बीच में जिस किसी के भी नंबर आते हैं तो वो यही सोचते हैं कि क्यों ना हम ड्रॉप कर लें और नेक्स्ट ईयर एमबीबीएस ही ले लें। तो फ्रेंड्स 400 में और 400 और 500 के बीच जिनके भी मार्क्स आते हैं वो वो सीट छोड़ देते हैं और नेक्स्ट में चले जाते हैं। इसलिए आपका जो है स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर आपको जो है 300 से 400 नंबर के इन बिटवीन भी आपके नंबर बन रहे हैं, तो चांसेस पूरे पूरे रहते हैं कि आपको वहां पर एडमिशन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आप जो है बिल्कुल भी हार न मानें, अंतिम राउंड तक जाएं और रजिस्ट्रेशन करके ज़रूर रखें। साथ में स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर आपके चांसेस रहेंगे या फिर हो सकता है मॉपअप राउंड में ही आपको एडमिशन मिल जाए। तो फ्रेंड्स वो जो है आप हर एक कोशिश ज़रूर करना, बाद की बात किस्मत पर रहेगी। अगर आपकी किस्मत बहुत ही ख़राब है तो अलग बात है, वरना आपको अगर ट्राई करोगे तो सीट ज़रूर मिल जाएगी। फ्रेंड्स NEET 2020 के लिए ayush और vetenary आपके पास दो अंतिम मौके हैं। इस अंतिम मौके को अच्छे से यूज करोगे तो आपको जो है एडमिशन मिल जाएगा, आपका ये ईयर ड्रॉप नहीं करना पड़ेगा आपको। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.